Audio Jungle. Audio Jungle.
अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट के साथ रोट बनाने की रेसिपी। रोट जो है इसको आप एक तरह का बिस्किट या फिर कुकी कह सकते हैं, जो कि टेस्ट में बहुत ही डिलीशियस ही बनकर तैयार होते हैं। ऊपर से क्रिस्पी करारे और अंदर से इतने ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं कि ये मुंह में रखते ही घुल जाते हैं। वैसे तो ये अफ़गानिस्तान की रेसिपी है, लेकिन टेस्ट में ये इतने ज़्यादा मज़े के बनकर तैयार होते हैं कि पूरे ही इंडिया में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं और इसको सबसे ज़्यादा बनाया जाता है इंडिया के Hyderabad शहर में। और इसको ख़ास तौर पर स्पेशली Muharram के महीने में बनाया जाता है, लेकिन इसको आप कभी भी बना करके एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि एक तरह के बिस्किट हैं, एक तरह के कुकीज़ हैं जो कि खाने में बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप इसको एज ए इवनिंग स्नैक या फिर छोटी मोटी भूख में आप इसको बना करके एंजॉय कर सकते हैं। और इसको आज हम बना रहे हैं बग़ैर किसी oven के, तब भी आप देखिएगा आपके रोट जो हैं वो बहुत ही परफेक्टली बनकर तैयार हो जाएंगे, क्योंकि इसको मैं बनाने के दो तीन तरीके आपको बताऊँगी। तो चलिए super delicious, super easy, perfect measurement के साथ रोट बनाना शुरू करते हैं। तो रोट बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका डो रेडी करना है, जिसके लिए यहाँ पर मैंने एक कप गेहूं का आटा ले लिया है। गेहूं के आटे को मैंने एक पैन में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब मीडियम फ्लेम पर इसको हम लगातार स्टर करते हुए रोस्ट कर लेंगे, इसमें एक अच्छी सी खुशबू आ जाने तक। और आटा जो मैंने लिया है वो 150 ग्राम लिया है। आटा जब अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएगा तो इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी, साथ ही इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो जाएगा। बस ध्यान आपको ये रखना है कि आप इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर ड्राई रोस्ट कीजिएगा। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको हमें इसी तरह से लगातार स्टर करते हुए ही ड्राई रोस्ट करना है। अगर आप फ्लेम को ज़रा भी हाई पर करते हैं तो ये बहुत जल्दी जल जाएगा। मैं यहाँ पर सभी इंग्रेडिएंट्स कप से मेजर करके बता रही हूँ, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। अगर आपके पास इस तरह के कप्स ना हो तो आप घर की कोई भी कटोरी या फिर ग्लास सेट कर लें, उससे ही आप ये सभी चीज़ें मेजर करके ले सकते हैं। तो यहाँ पर मुझे इसे ड्राई रोस्ट करते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने इसको अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट कर लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है और इसमें से काफ़ी अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अब इसको मैं किसी बोल में ट्रांसफ़र कर दूँगी। अब इसी पैन में मैं एक कप यानी कि 150 ग्राम मैदा ऐड कर दूंगी। मैं आधा मैदा आधा गेहूं का आटा ले रही हूं, आप चाहें तो पूरा मैदा ले सकते हैं या फिर पूरा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। इसको भी हम बिल्कुल उसी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार स्टर करते हुए छः से सात मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसको ड्राई रोस्ट कर लेने से इसमें एक अच्छी सी खुशबू, सोंधापन आ जाता है, साथ ही इसकी जो भी कच्ची वगैरह स्मेल होती है वो रिमूव हो जाती है। मैंने यहाँ पर मैदा इसीलिए ऐड करा है, मैदे से हमारे रोट्स में एक अच्छी सी क्रिस्पीनेस आ जाएगी और एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी। आप चाहें तो पूरा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। तो बस यहाँ पर हमारे मैदे में से एक अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आने लग गई है। बस इतना ही इसको हमें रोस्ट करना है। अब इसको हम उसी आटे वाले बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे।
अब इसी पैन में मैं आधा कप यानी कि 100 ग्राम सूजी ऐड कर रही हूँ। दो तरह की सूजी आती है, एक थोड़ी मोटी वाली और एक बिल्कुल बारीक महीन वाली। तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी कि आप थोड़ी मोटी वाली सूजी लीजिएगा। सूजी थोड़ी मोटी होगी तो उससे हमारे रोट्स में एक अच्छी सी क्रिस्पीनेस आ जाएगी और एक अच्छा सा दाना आ जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा मोटी वाली सूजी लें। इसको भी मैंने लगातार स्टर करते हुए मीडियम फ्लेम पर ड्राई रोस्ट कर लिया है छः से सात मिनट तक। और जैसा कि आप देख सकते हैं सूजी ने अपना हल्का सा कलर चेंज कर दिया है, साथ ही इसमें से बहुत अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आने लग गई है। बस इतना ही इसको हमें रोस्ट करना है। अब इधर मैंने एक पैन में एक टेबल स्पून प्योर घी ऐड कर दिया है। घी को हमें हल्का सा मेल्ट कर लेना है। अब हम अपने मेल्टेड घी में आधा कप ग्रेटेड कोकोनट ऐड कर देंगे, जिसको आप वेट में मेजर करते हैं तो ये है 50 ग्राम। इसी के साथ इसमें मैंने वन फोर्थ कप यानी कि four tablespoon desiccated coconut add कर दिया है। इसको अगर आप वेट में मेजर करते हैं तो ये है 25 ग्राम। डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा इसमें बहुत अच्छा टेस्ट देता है, तो आप चाहें थोड़ा ऐड करें लेकिन इसको ज़रूर से ऐड कीजिएगा। अब इसमें मैं एक टेबल स्पून पॉपी सीड्स यानी कि खसखस ऐड कर दूंगी। इसी के साथ इसमें मैंने दो से तीन टेबल स्पून सफ़ेद तिल ऐड करे हैं। सफ़ेद तिल को आप कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं और इसकी जगह अपनी पसंद के और भी ड्राई फ्रूट्स जो हैं उसको फाइन चॉप करके ऐड कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को बिल्कुल इसी तरह से लगातार स्टर करते हुए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो बस इन सभी चीज़ों को मैंने दो से तीन मिनट तक लगातार स्टर करते हुए मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लिया है, जिससे कि इसमें एक अच्छी सी खुशबू भी आने लग गई है, साथ ही ये थोड़े हल्के क्रंची भी हो गए हैं। अब इसको हम उसी मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसमें मैं आधा कप यानी कि 150 ग्राम देसी घी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह डालडा भी ले सकते हैं, लेकिन देसी घी से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप देसी घी में ही इसको बनाएं। घी ऐड करने के बाद इसमें अब मैं एक टीस्पून इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह केवड़ा वाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन केवड़े वाटर से भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट इसमें इलायची पाउडर का आता है। अब इन सभी चीज़ों को हम एटलीस्ट 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह रखे रहने देंगे, जिससे कि ये थोड़ा रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा। उसके बाद इसमें हम चीनी वगैरह, दूध वगैरह ऐड करके इसको अच्छे से नीट करके इसका डो रेडी करेंगे। तो बस यहाँ पर ये सभी चीज़ें अच्छी तरह से ठंडी हो गई हैं। अब इसमें मैं एक कप यानी कि 200 ग्राम पिसी हुई चीनी ऐड कर दूँगी। हमारी जो रेगुलर चीनी होती है उसी को ही मैंने एक ब्लेंडिंग जार में डाल करके इसका पाउडर बनाकर इसमें ऐड करा है। चीनी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन एक कप यानी कि 200 ग्राम चीनी इसमें बिल्कुल सफिशिएंट है। अब इधर मैंने एक कप दूध ले लिया है जो कि बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर है। ये ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा है और ना ही गर्म है। और ये जो दूध मैंने लिया है ये बॉईल किया हुआ लिया है, कोई इशू नहीं है, आप इसमें बिना उबला हुआ दूध भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसको आपको इतनी अच्छी तरह से मिक्स करना है कि हमने जो इसमें घी ऐड करा है वो अच्छी तरह से मैदे में, आटे में कोने-कोने तक पहुंच जाए। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है तो ये कुछ ब्रेड क्रम्स जैसा दिखने लगता है, दाने-दाने सा, और इसी के साथ ये इस तरह से बाइंड हो जाने लगता है।
और जब ये इस तरह से बाइंड होने लग जाए तब आप समझ जाइएगा कि इसमें हमने जो घी ऐड करा है वो बिल्कुल परफेक्ट है और ये अच्छे से मिक्स भी हो गया है। बस इससे ज़्यादा इसको हमें मिक्स नहीं करना है। अब इसमें हम दूध ऐड करके इसको अच्छे से नीट करेंगे। क्योंकि हमने इसमें अच्छा खासा अमाउंट में घी ऐड करा है तो इसको नीट करने में यानी कि इसको गूंदने में बहुत ज़्यादा दूध नहीं लगेगा, सिर्फ एक कप हमें दूध लगेगा, बल्कि उसमें से भी बच जाने वाला है। रोट के लिए जो आटा गूंदा जाता है वो थोड़ा सॉफ्ट ही गूंदा जाता है और जो हम टिक्कियाँ बनाते हैं मीठी टिक्कियाँ, उसके लिए आटा थोड़ा हार्ड लगाया जाता है। क्योंकि मीठी टिक्कियों के डो को हमें बेल कर फिर कट करना होता है, इसीलिए उसका आटा थोड़ा हार्ड लगाया जाता है और इसको हम डायरेक्टली ही पेड़े बना करके फिर फ्राई करते हैं तो इसका आटा जो है वो थोड़ा सॉफ्ट ही लगाया जाता है। और इसका डो जो है हम सॉफ्ट लगाते हैं, उसकी वजह से ये ऊपर से तो क्रिस्पी होती हैं लेकिन अंदर से ये इतनी ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं कि मुंह में रखते ही घुल जाती हैं। ये घर के बच्चे और बूढ़ों के लिए बहुत ही मज़ेदार और अच्छी रेसिपी है क्योंकि हेल्दी भी है और इसी के साथ ये मुंह में रखते ही घुल जाती है, चबाने की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो एज अ स्नैक आप इसको अपने घर के छोटे बच्चों के लिए भी बना करके ट्राई कर सकते हैं, आपके बच्चों को ये बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कप मैंने दूध लिया था जिसमें से वन फोर्थ कप यानी कि फोर टेबल स्पून बच गया है। अब इसको हम अच्छे से इकट्ठा करके चिकना कर लेंगे। उसके बाद इसको हम कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्टिंग पर रख देंगे कवर करके। हल्का सा इसको रेस्ट देने से ये काफ़ी सॉफ्ट और स्मूथ हो जाता है और इसको हैंडल करना भी इजी हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आटा जो है वो मैंने बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगाया है, बस इतना ही सॉफ्ट आपको भी रखना है इसका डो, क्योंकि इसको पंद्रह से बीस मिनट तक रेस्टिंग पर रखने के बाद सूजी जो है वो फूल जाती है तो ये हल्का सा टाइट हो जाता है, इसीलिए इतना सॉफ्ट तो आप इसको रखिएगा ही। तो बस यहाँ पर हमारे रोट के डो को रखे हुए दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब इसमें से मैं छोटा सा पोर्शन तोड़ लूँगी मीडियम साइज़ का और इसको राउंड शेप देते हुए फ्लैट कर लूँगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा डो जो है वो थोड़ा टाइट हो गया है पहले से। इसको फ्लैट करने के बाद इसकी एजेस पे जो क्रैक्स आ जा रहे हैं इसको हम अच्छे से स्मूथ करके चिकना कर लेंगे और क्रैक फ्री कर लेंगे। अब इसके ऊपर मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स लगाऊंगी। ड्राई फ्रूट्स लगाना कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं। इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स लगाने से इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा प्रेजेंटेबल भी लगता है, इसीलिए मैं इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लगा रही हूँ, जिसके लिए एक प्लेट में मैंने घिसा हुआ नारियल रख दिया है थोड़ा सा, थोड़े से कटे हुए बादाम, चिरौंजी, पिस्ता, इसी के साथ मैंने थोड़े से सफ़ेद तिल और खसखस रख दी है। अब इसके ऊपर हम अपना तैयार किया हुआ रोट रख देंगे और इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे, जिससे कि ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो रोट के ऊपर अच्छे से चिपक जाएंगे। इसको ड्राई फ्रूट के ऊपर फ्लैट करने पर इसकी जो एजेस हैं वो फिर से अनइवन हो जाएंगी, क्रैक हो जाएंगी, तो आप इसको फिर से स्मूथ कर लीजिएगा। और बस इसी तरह से हम अपने बाकी के रोट्स भी बना करके रेडी कर लेंगे। तो बस इसी तरह से मैंने सभी रोट्स को बना करके रेडी कर लिया है। अब चलते हैं इनको सेकने की प्रोसेस की तरफ, जिसके लिए यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है। इसके ऊपर मैंने एक टेबल स्पून प्योर घी ऐड कर दिया है।
रोट्स जो हैं वो बेसिकली अवन में सेके जाते हैं और ये किसी भी बेकरीज़ पर आपको मिल जाएंगे बहुत ही ईजीली। बेकरीज़ पर इसको अवन में सेका जाता है, लेकिन अगर इसको हमें घर में बनाकर रेडी करना हो तो हर घर में ओवन अवेलेबल नहीं होता है, तो उसके लिए आप इसको इस तरह से भी बना करके रेडी कर सकते हैं। बग़ैर ओवन के रोट्स बनाने का मैं आपको बिल्कुल सिंपल, इजी और परफेक्ट तरीका बता रही हूँ, जिसके लिए आपको पैन में घी ऐड करना है, उसके बाद इसमें रोट्स रख देना है। उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो पर करके इसको आपको कवर करके कम से कम दो से तीन मिनट तक पकाना है। उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद इसको इसी तरह से कवर करके पैन पर ही रखे रहने दीजिएगा, जिससे कि जो पैन की हीट है ना उसी से ही अंदर तक अच्छे से पक जाएंगे। तो बस इसको मैंने दो से तीन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाने के बाद फ्लेम को ऑफ़ कर दिया। उसके बाद इसको मैंने इसी तरह रखे रहने दिया था, जिससे कि पैन जो है वो बिल्कुल ठंडा हो गया है और ये अच्छी तरह से सिक गया है। अब इसको मैं फ्लिप कर दूँगी। सिर्फ दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर सेकने के बाद हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था, जिससे कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर काफ़ी अच्छा सा कलर आ गया है, साथ ही ये अंदर तक काफ़ी अच्छी तरह से पक गए हैं। इसको फ्लिप करने के बाद फ्लेम को मैंने फिर से ऑन करके लो पर कर दिया है। अब मैं फिर से इसको कवर करके दूसरी साइड से भी अच्छे से सेक लूँगी, बिल्कुल लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक। उसके बाद मैं फिर से फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। इस तरह से सेकने पर थोड़ा टाइम लग जाता है, लेकिन अगर आप इसको इस तरह से पेशेंस के साथ सेकते हैं ना तो बिल्कुल बेकरी जैसे ये बनकर तैयार होते हैं। रोट्स को सेकने के मैंने दो तीन तरीके आपको बताए हैं, आगे वीडियो में आप देखेंगे, लेकिन सबसे बेस्ट और परफेक्ट तरीका मुझे ये लगा। इसको हम जो ये इस तरह से कवर करते हुए लो फ्लेम पर सेक कर फ्लेम को ऑफ कर दे रहे हैं, इससे ये अंदर तक बहुत अच्छी तरह से पक जाते हैं। मैंने जो ये आपको रोट सेकने का पहला तरीका बताया है, इसमें थोड़ी मेहनत है, लेकिन रिज़ल्ट्स जो हैं वो आउटस्टैंडिंग हैं। तो बस दूसरी तरफ से भी मैंने इसको सेक कर फ्लेम को ऑफ कर दिया था। पैन को अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद इसको मैं अब निकाल लूँगी और दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र कर दूँगी। यहाँ पर आप रोट्स का कलर देख सकते हैं, बिल्कुल बेकरी में जो रोट्स मिलते हैं ना, इसका कलर दोनों तरफ से बिल्कुल उसी तरह का आया है और टेस्ट में भी ये बिल्कुल उसी तरह के लगते हैं। अब मैं रोट्स को सेकने का दूसरा तरीका बता रही हूँ। जो भी तरीका आपको कन्वीनियंट लगता है उस तरह से आप अपने रोट्स बना करके रेडी कर सकते हैं। रोट्स को सेकने के लिए यहाँ पर मैंने पैन में घी ऐड कर दिया है। अब इसको हम शैलो फ्राई कर लेंगे। रोट को शैलो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर प्योर घी लिया है, आप चाहें तो इसको डालडा में भी फ्राई कर सकते हैं। और रोट्स को आप चाहें तो पहले जैसे कम घी में सेक लें या फिर इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इसको डीप फ्राई बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि हमने इसमें घी वगैरह अच्छी खासी क्वांटिटी में ऐड करा है, उससे इसका डो जो है वो बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाता है। आप इसको अगर डीप फ्राई करेंगे तो ये तेल में जाते ही या घी में जाते ही बिखर जाएंगे। तो बस इसको मैं बग़ैर फ्लिप करे लो फ्लेम पर एक साइड से सेक लूँगी दो से तीन मिनट तक। उसके बाद इसकी हम साइड चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हमारे रोट्स को शैलो फ्राई होते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। लो फ्लेम पर मैंने इसको अच्छे से सेक लिया है। अब इसकी साइड हम चेंज कर देंगे और इसको हल्का सा कवर करके दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर और सेक लेंगे दूसरी साइड से। दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर सेकने के बाद यहाँ पर हमारे दोनों तरह के रोट्स बिल्कुल रेडी हैं।
एक को हमने बहुत कम घी में फ्लेम को ऑफ करते हुए सेक कर रेडी करा है और एक को हमने शैलो फ्राई करा है। दोनों ही तरह से बहुत ही मज़ेदार ये बन करके तैयार होते हैं, लेकिन अगर आपको बिल्कुल वही बेकरी जैसे रोट्स बनाकर रेडी करना हो तो आप ये तरीका फॉलो कीजिएगा। कम घी में लेकिन फ्लेम को ऑफ करते हुए ही इसको सेकिएगा, जिससे कि ये अंदर तक बहुत ही अच्छी तरह से सिक जाएंगे और पक जाएंगे। लेकिन अगर आपको जल्दी है तो आप इस तरह से इसको शैलो फ्राई करके भी रेडी कर सकते हैं। इस तरह से भी रोट्स जो हैं वो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। इस तरह से शैलो फ्राई किए हुए रोट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करारे हो जाते हैं, तो अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पीनेस चाहिए तो आप इस तरह से इसको सेक कर रेडी कर सकते हैं। बाहर से क्रिस्पी करारे, अंदर से सॉफ्ट और मॉइस्ट ये बनकर तैयार होते हैं। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आने वाले हैं। टेस्ट में ये इतने ज़्यादा मज़े के बनकर तैयार होते हैं और ये मुंह में रखते ही घुल से जाते हैं। तो आप इसको अपने घर के बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी के लिए बना सकते हैं, सभी इसको बहुत एंजॉय करने वाले हैं। गरम में ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और नरम होते हैं, तो इसको हल्का सा ठंडा करने के बाद या रूम टेम्परेचर पर आ जाने के बाद ही सर्व कीजिएगा। और इसको आप बना करके किसी भी एयरटाइट कंटेनर में भर कर एक महीने तक रूम टेम्परेचर पर स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। पहली बात तो मेरी बताई हुई टिप्स एंड ट्रिक्स और मेजरमेंट्स को अगर आप फॉलो करते हुए इसको ट्राई करती हैं तो इतने ये बचने ही नहीं वाले कि आप इसको एक महीने तक स्टोर करें, एक हफ्ते में ही ये ख़त्म हो जाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने बताया आपको रोट सेकने के दो तरीके। अब एक फ़ाइनल तरीका और मैं आपको बताने जा रही हूँ। जिस तरह भी आपको कन्वीनियंट लगता है उस तरह से आप अपने रोट्स बना करके रेडी कर सकते हैं। रोट को सेकने का अब मैं आपको थर्ड एंड फाइनल तरीका बताने जा रही हूँ, जिसके लिए यहाँ पर मैंने एक वेसल में एक स्टैंड रख दिया है। इस तरह का अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो आप घर की कोई भी कटोरी या प्लेट भी रख सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक वेसल का लिड लिया, उसके ऊपर घी अप्लाई करके उसको ग्रीस करके उसके ऊपर रोट्स रख दिए। अब इसको मैंने पॉट के अंदर रख दिया है। अब इसको मैं कवर करके हाई फ्लेम पर एक मिनट तक पकाऊंगी। उसके बाद मैं फ्लेम को लो टू मीडियम पर करके इसको 15 से 20 मिनट तक पका लूँगी। तो यहाँ पर हमारे रोट को पकते हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने इसको पका लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर रोट बिल्कुल रेडी हैं। अब इसको हम डीमोल्ड कर लेंगे। रोट बनाने का ये भी एक आसान सा तरीका है। जो भी तरीका आपको कन्वीनियंट लगता है उस तरह से आप अपने रोट्स बना करके रेडी कर सकते हैं। बस इसको इस तरह से सेकने पर इसके ऊपर वो कलर नहीं आ पाता है जो हमें चाहिए। इन तीन तरीकों में से जो भी तरीका आपको इजी लगता है, जो भी कन्वीनियंट लगता है, उस तरह से आप अपने रोट्स बना करके रेडी कर सकते हैं। तो आप लोग भी जाएं, जल्दी से इसको बनाएं, घर में ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक भी दें कि इस मेथड से, इस मेजरमेंट के साथ आपके रोट कैसे बनकर तैयार हुए। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये आज की वीडियो किसी भी तरह से हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ऐसा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसको शेयर कर दिया करें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा।
बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेने से आपसे मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियोस मिस नहीं होंगी और इससे आपको मेरी इसी तरह की और भी डिलीशियस और इजी फूड रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। और ये कम्प्लीटली फ्री है, सो काइंडली इसको जल्दी से प्रेस कर लीजिएगा। Okay, thank you so much for watching my video.